नमस्कार दोस्तों, राम राम, केम छो, कैसा का है, सत श्री अकाल। तो दोस्तों आज फिर आपकी भारी भरकम डिमांड पर लेकर आया हूँ एयरपोर्ट रोड के पास sector 123 में। आप सबकी बहुत शानदार शानदार क्वेरी आ रही थी कि अनिल जी एयरपोर्ट रोड पे हमें शानदार विला दिखाइए जो कि हमारी छोटी फैमिली के लिए ग्राउंड फ्लोर पे भी बेटर रहे और फर्स्ट फ्लोर हमें रेंट आउट करना है। तो दोस्तों आप सबकी जो डिमांड है फिर से हमने फुलफिल कर दी है। सबसे पहले आप एलिवेशन तो देखेंगे ही, लेकिन उससे पहले लोकेशन देखिए दोस्तों। ये देखिए, ये है हमारा सौ फीट रोड जो कि अरिस्टा पैलेस वाला रोड है। आप देख सकते हैं बिल्कुल रोड के पास में दोस्तों हमारी ये छह कोठियां बन रही है, शानदार कोठियां बन रही है दोस्तों 107 गज में। अगर मैं डायमेंशन की बात करूं दोस्तों, साढ़े बाईस बाई फोर्टी थ्री का दोस्तों डायमेंशन इसकी कोठी की रहने वाली है। फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों एलिवेशन देखिए कितना एलिगेंट और शानदार दोस्तों एलिवेशन रहने वाला है, जिसमें कलर कॉम्बिनेशन आप देख सकते हैं सिंपल और सोबर यहाँ पे दोस्तों कलर का यूज किया है। सबसे पहले आप रोड देखिए दोस्तों, 40 फीट की रोड रहने वाली है, जिसमें आप आपकी एक गाड़ी अंदर पार्क कर सकते हैं और एक गाड़ी आप बाहर पार्क कर सकते हैं। जिसमें आप देख सकते हैं छोटा सा यहाँ पे ग्रीन एरिया हमने बना कर दिया है। और इसमें एक प्लस पॉइंट और क्या है दोस्तों, जो टेरिस है ना, टेरिस पे भी दोस्तों आपको क्या मिलने वाला है, पर्सनल गार्डन। उसके अंदर दोस्तों बहुत शानदार शानदार हमने फूल और शानदार प्लांट और ब्यूटीफुल लाइट्स का इस्तेमाल किया है, जिससे कि आपको जो ग्रीन एरिया है वो बहुत ही शानदार देखने को मिले। सबसे पहले दोस्तों आपने एलिवेशन देखा, फिर आप देखिए दोस्तों जो हमने यहाँ पे अगर मैं बात करूँ एंट्रेंस पे टाइल्स लगाई है, वो भी सिंपल सोबर लगाई है। और आने जाने में अगर आपकी गाड़ी अंदर जा रही है तो टाइल्स बिल्कुल भी ना टूटे। और ये देख सकते हैं दोस्तों ग्रिलिंग, क्या बात है, शानदार मजबूती के साथ दोस्तों आपकी चार दीवारी रहने वाली है, शानदार गेट के साथ। और जैसे ही हम अंदर एंट्री करते हैं दोस्तों, फर्स्ट ऑफ ऑल ये हमारा पोर्च एरिया देखिए। पोर्च एरिया में दोस्तों जो मार्बल और जो टाइल्स ये आप देख पा रहे हैं दोस्तों, इसका जो कलर कॉम्बिनेशन है बहुत ही शानदार दिखने वाला है। और ये देखिए दोस्तों, कम से कम भी मेरी हाइट के करीब दोस्तों आप देख सकते हैं ऊपर तक यहाँ पे टाइल्स लगा कर दी है ताकि नमी पपड़ी बिल्कुल भी ना आए। और ये देखिए स्टेज के नीचे ये रहेगा दोस्तों आपका, आप चाहे तो स्टोर रूम आप इसको बना सकते हैं। और ये देखिए पाइप जो सिलेंडर है आपका बाहर रहेगा, किचन में नहीं रहेगा, ठीक है जी। इन्वर्टर का पॉइंट यहाँ पे रहेगा। बहुत ही छोटी छोटी चीजों को मद्देनजर रखकर ही दोस्तों हमने ये विला तैयार किया है। अगर मैं बात करूँ दोस्तों वॉशिंग एरिया की, वॉशिंग एरिया आपका फ्रंट में भी रहेगा और अपना बैक साइड में भी रहेगा। आप देख सकते हैं दोस्तों एलिवेशन को सुंदर शानदार बनाने के लिए दोस्तों प्रोफाइल लाइट का इस्तेमाल किया गया है। आप देख सकते हैं टाइल्स यानी कि पेंट से छुट्टी। अब चलते हैं दोस्तों अंदर एंट्री करते हैं, लेकिन उससे पहले दोस्तों ये देखिए मैश डोर आपको मिलने वाला है, शानदार मैश डोर मिल जाएगा जो कि एंट्री गेट पे रहेगा। और एंट्री गेट की अगर मैं बात करूँ दोस्तों, ये भी बहुत ही शानदार आपको मिलने वाला है डिजिटल लॉक के साथ। ये देखिए दोस्तों डिजिटल लॉक रहेगा और शानदार डोर आप देख सकते हैं, चौखाट आप देख सकते हैं, हैवी चौखाट रहने वाली है।
तो दोस्तों ये देखिए, ये आ जाता है हमारा ड्राइंग कम डाइनिंग एरिया। आप देख सकते हैं स्पेसियस हमारा ड्राइंग कम डाइनिंग एरिया रहने वाला है। सेम एज इट इज दोस्तों आपको इंटीरियर मिलने वाला है। आप देख सकते हैं यहाँ पे मोल्डिंग पीओपी वर्क आप देख सकते हैं कितना ही शानदार यहाँ पे होने वाला है। अगर आप आज के टाइम में दोस्तों आते हैं, आपको ऑफर भी मिलेगा, प्लस सनमाइका की चॉइस भी आपको मिलेगी, प्लस कलर कॉम्बिनेशन की चॉइस भी आपकी रहेगी। लेकिन उसके लिए क्या करना है, आपको फटाफट आना पड़ेगा कोठी के पास। और दोस्तों अगर मैं बात करूं डाउन सीलिंग की, डाउन सीलिंग में आप देख पा रहे हो दोस्तों जो डाउन सीलिंग है ना, उससे पहले हमने दो डाउन सीलिंग के साथ में वुडन वर्क आप देख रहे हो दोस्तों, पॉलिश करवा के फिर डाउन सीलिंग करवाई। प्रोफाइल लाइट आप देख सकते हैं। और अगर मैं बात करूं दोस्तों, एसी की डक्टिंग हो चुकी है, एलईडी पैनल आपको दोस्तों एज इट इज मिलने वाला है, जिसमें आप शानदार एलईडी इंस्टॉल करके आप देख सकते हैं कितना शानदार कलर कॉम्बिनेशन यहाँ पे एलईडी पैनल में देखने को मिल जाएगा, जिसमें आप आपकी कोई भी आइटम रख सकते हैं, छोटी बड़ी सब कुछ यहाँ पे इंस्टॉल हो जाएगी। कलर कॉम्बिनेशन आप देख सकते हैं दोस्तों, और फ्लोरिंग देख सकते हैं कितनी शानदार रहने वाली है। और अगर मैं बात करूं दोस्तों किचन की, किचन की सबसे फर्स्ट जो प्रायोरिटी रहती है वो रहती है कि जो किचन है वो स्पेसियस होनी चाहिए और हिडन होनी चाहिए, ताकि अगर गेस्ट ड्राइंग एरिया में बैठा है तो जो किचन का जो पर्सनल एक स्पेस होता है वो बना रहे। तो दोस्तों उसी चीज को मद्देनजर हमने रखा है। आप देख सकते हैं एल टाइप में किचन रहने वाली है, शानदार मार्बल के साथ। डाउन आप ये देख सकते हैं दोस्तों साउंडलेस सिंक रहने वाले, सेरा कंपनी की दोस्तों सैनिटरी रहने वाली है, डबल सिंक रहने वाली है। यहाँ पे एक शानदार विंडो मिल जाएगी आपको। और ये देखिए दोस्तों क्या बात है, अपर कैबिन आप देख सकते हैं कितने शानदार रहने वाले हैं। हाइड्रोलिक दोस्तों हमारे कैबिन रहने वाले हैं। और ये देखिए जितने भी कैबिन है सारे के सारे सॉफ्ट क्लोजर रहने वाले हैं। कैबिन क्या बात है, मतलब कि स्टोरेज की कमी नहीं रहने वाली है। क्या बात है, मतलब कि अगर आप पैसा लगा रहे हो ना तो पैसा वसूल भी होगा इस विला के अंदर। ये देखिए दोस्तों ये शानदार पेंट्री आ जाती है, जिसके अंदर आपका सारा का सारा ग्रोसरी की आइटम आप आराम से इंस्टॉल कर सकते हैं। रेफ्रिजरेटर का स्पेस भी शानदार होने वाला है, आप चाहें तो रेफ्रिजरेटर यहाँ पे भी रख सकते हैं, ये स्पेस भी खाली हो जाएगा। डाउन सीलिंग आप देख सकते हैं दोस्तों किचन के अंदर भी सेम एज इट इज आपको डाउन सीलिंग मिलने वाली है। जैसे कि मैंने आपको वीडियो के शुरुआत में बताया था दोस्तों, जो हमारा ये विला है 3 bhk रहने वाला है। दो जो बेडरूम है वो ग्राउंड फ्लोर पे रहने वाले हैं, एक बेडरूम प्लस किचन वो आपको फर्स्ट फ्लोर पे मिलेगा। सबसे पहले दोस्तों हम फर्स्ट बेडरूम में एंट्री करते हैं। ये देखिए दोस्तों ये आ जाता है हमारा मास्टर बेडरूम। मास्टर बेडरूम में सेम एज इट इज दोस्तों आपको बेडरूम में जो चीजें आप देख पा रहे हो सेम एज इट इज आपको मिलने वाली है, जिसमें कि अगर मैं बात करूं डाउन सीलिंग की विद प्रोफाइल लाइट आपको सेम एज इट इज दोस्तों मिलने वाली है। अगर मैं बात करूं दोस्तों एलईडी पैनल की, सेम एज इट इज आपको एलईडी पैनल मिलेगा। आप चाहे तो इसमें भी चेंजिंग करवा सकते हो। अगर मैं बात करूं दोस्तों बैकग्राउंड में, बैकग्राउंड में भी कुछ हद तक आपकी चॉइस की चीजें हम बनवा कर दे देंगे। लेकिन मैं बार-बार ये चीज क्यों बोल रहा हूँ कि अभी टाइम है, हमारी कोठियां अभी रनिंग में है, काम चल रहा है, ठीक है दोस्तों। और ये देखिए दोस्तों कलर कॉम्बिनेशन, इसमें भी मैंने आपको चॉइस दे दी है कि जो सनमाइका है आपकी चॉइस की रहेगी। ये देख सकते हैं दोस्तों वार्डरोब, क्या बात है, लाइट के साथ प्रॉपर लाइट रहेगी। जैसे ही मैं इसको बंद करूंगा लाइट बंद हो जाएगी। अपर कैबिन आप देख सकते हैं। नीचे अगर मैं बात करूं ये रहेगा हमारा शू रैक, क्या बात है। किंग साइज बेड इंस्टॉल करने के बाद भी साइज अच्छा खासा बचा हुआ है, क्योंकि जो बेडरूम का साइज है बारह बाई तेरह का रहने वाला है। अगर मैं बात करूं दोस्तों वॉशिंग एरिया की, वॉशिंग एरिया में देख सकते हैं शानदार वॉशिंग एरिया रहने वाला है विद मैश डोर। ये देखिए स्पेशियस, आप चाहें तो फ्रंट में भी बैक साइड में मैंने आपको बताया था। और ये देखिए दोस्तों अटैच वॉशरूम रहेगा, फुल हाइट तक दोस्तों आपको टाइल्स मिलने वाली है। किसी भी चीज़ से दोस्तों कॉम्प्रोमाइज नहीं किया, आप देख सकते हैं। सेरा कंपनी की सैनिटरी, एक अच्छी खासी यहाँ पे पेंट्री आपको मिल जाएगी, क्या बात है। यानी कि बहुत सारे ऐसे बिल्डर आपने देखे होंगे दोस्तों कॉस्ट कटिंग कर देते छोटी छोटी चीज़ों में, लेकिन यहाँ पे आपको ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा। अगर मैं बात करूँ दोस्तों सेकंड बेडरूम की, सेकंड बेडरूम तो इससे भी ज़्यादा लग्जरी होने वाला है। क्यों? क्योंकि कलर कॉम्बिनेशन ही हमने ऐसा रखा है दोस्तों। लाइक आप देख सकते हैं मोल्डिंग का, बीच में हमने यहाँ पे वॉलपेपर का थोड़ा सा छोटा छोटा इस्तेमाल किया है ताकि जो लुक है आपके बेडरूम की वो बहुत ही शानदार निकल कर आए। अगर मैं बात करूँ दोस्तों डाउन सीलिंग की, डाउन सीलिंग में भी आप देख सकते हैं शानदार डाउन सीलिंग रहने वाले है विद प्रोफाइल लाइट। और इसमें भी दोस्तों जो वुडन का काम है ना विद पॉलिश किया गया डाउन सीलिंग के अंदर, बहुत कम बिल्डर ये चीज बनाते हैं। एलईडी पैनल आप देख सकते हैं यूनिक और सिंपल सोबर आपको एलईडी पैनल मिलने वाला है। वार्डरोब आप देख सकते हैं दोस्तों, अपर कैबिन आप देख सकते हैं शानदार अपर कैबिन रहने वाला है, लाइट्स रहने वाली है अंदर। कैबिन देखिए दोस्तों, ये रहेगा हमारा शू रैक। अगर मैं बात करूँ ड्रेसिंग एरिया की, ये ड्रेसिंग एरिया रहेगा जिसके अंदर आपके पर्सनल सामान रखने का भी कैबिन हमने बनाकर दे दिया है, ये देख सकते हैं। और अटैच रहेगा दोस्तों हमारा वॉशरूम। वॉशरूम के अंदर भी दोस्तों आप देख सकते हैं लग्जरी वॉशरूम मिलने वाला है, फुल हाइट तक टाइल्स रहेगी, वेंटिलेशन का भी ध्यान रखा है दोस्तों। अगर मैं बेडरूम की बात करूं दोस्तों, दोनों बेडरूम में आपको एसी की डक्टिंग ऑलरेडी मिलेगी। और बात करूं ड्राइंग एरिया की, ड्राइंग एरिया में भी दोस्तों एसी की डक्टिंग आपको जरूर मिलेगी। दोस्तों जैसे मैंने आपको वीडियो के शुरुआत में बताया था कि अगर आपकी फैमिली छोटी है, ग्राउंड फ्लोर पे रह सकती है, एडजस्ट कर सकती है, फर्स्ट फ्लोर आप रेंट आउट करना चाहते हैं ताकि चार पैसे आपके पॉकेट में आए, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ये देखिए उसी चीज़ को हमने फुलफिल किया है। बाहर की तरफ से आपको ये स्टेयर्स मिलने वाली है, स्टेनलेस स्टील का प्रयोग किया है, बहुत ही हैवी आपको ये स्टेनलेस स्टील मिलने वाली है। और ये देखिए जो फुट स्टेप है ना दोस्तों वो भी अच्छे खासे रहने वाला है, ये नहीं कि फुट स्टेप छोटे हैं, अच्छे खासे यहाँ पे फुट स्टेप रहने वाले हैं। ऊपर आप देख सकते हैं जैसे ही आप यहाँ पे आते हैं ऊपर एक छोटा सा आपको सैंडलर देखने को मिल जाएगा।
डाउन सीलिंग यहाँ पे भी हमने कर, करवा के दी है। अगर मैं बात करूँ दोस्तों बालकनी की, बालकनी में देख सकते हैं जो एक्रेलिक ग्लास है वो भी टफन ग्लास हैवी रहने वाला है। और अगर मैं बात करूँ रूफ राइट की, रूफ राइट पे देख सकते हैं दोस्तों जो डाउन सीलिंग है उसके अंदर हमने लूअर्स विद लाइट प्रॉपर तरीके से लगा कर दी है, ताकि जो लुक है आपकी कोठी की बहुत ही शानदार तरीके से निकल कर आए। आप देख सकते हैं टाइल्स, लूवर्स और साथ में बहुत ही हैवी हैवी यहाँ पे आपको आयरन के जो स्टैंड है वो देखने को मिल जाएंगे। और अब लेके चलता हूँ मैं आपको फर्स्ट फ्लोर की फर्स्ट बेडरूम में। तो दोस्तों जैसे ही हम इस फर्स्ट फ्लोर पे आए हैं ना, आप देख सकते हैं एंट्रेंस पे ही किचन देखने को मिलेगी। किचन आपने बहुत सारे बिल्डर्स ऐसे देखने को मिलेंगे जो कि किचन आधी अधूरी बनाकर छोड़ते हैं कि फर्स्ट फ्लोर है कौन पूछता है, लेकिन आपको इतना सा भी काम नहीं करवाना है, एक परसेंट भी। प्रॉपर तरीके से मॉडल किचन मिलने वाली है, जिसके अंदर कैबिन आप देख सकते हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, जो चिमनी का प्रोविजन है वो भी बना कर दिया, और तो और डाउन सीलिंग भी यहाँ पे बना करती है विद प्रोफाइल लाइट। और ये देखिए अपर में भी बहुत सारे ऐसे किचन है दोस्तों देखने को मिलेगी जिसमें एक ही सिंक मिलती है, लेकिन यहाँ पे आपको डबल साउंडलेस सिंक मिलेगी। और साथ के साथ अगर मैं बात करूँ कैबिन की, कैबिन आप देख सकते हैं शानदार कैबिन रहने वाले हैं। ये दोस्तों मैं फर्स्ट फ्लोर की किचन आपको दिखा रहा हूँ जो कि बहुत कम देखने को मिलती है, इतनी शानदार किचन। और इसी के सामने दोस्तों आ जाता है हमारा बेडरूम, जो कि आप अपना चाहे तो मास्टर बेडरूम आप इसको बना सकते हैं, चाहे तो आप इसको रेंट आउट कर सकते हैं। दोनों ऑप्शन यहाँ पे आपको मिलने वाले हैं। जिसमें आपको देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे एक अच्छा खासा ड्रेसिंग देखने को मिल जाएगा विद लाइट, एलईडी लाइट देख सकते हैं, स्ट्रिप लाइट का इस्तेमाल किया है, पीछे लूवर्स का इस्तेमाल किया है, नीचे कैबिन आपको देखने को मिल जाएंगे और अटैच वॉशरूम रहेगा दोस्तों, जो कि सिंपल नहीं लग्जरी आपको वॉशरूम मिलने वाला है। फुल हाइट तक टाइल्स रहने वाली है विद डाउन सीलिंग के साथ। वेंटिलेशन का प्रॉपर तरीके से यहाँ पे प्रोविजन मिलने वाला है। अगर मैं बात करूँ बेडरूम के साइज की, बारह बाई तेरह से भी ज़्यादा दोस्तों इसका साइज रहने वाला है। आप देख सकते हैं वॉलपेपर हमने ऑलरेडी यहाँ पे लगा दिया है। बार बार वही बात दोहराऊंगा, अगर आप अभी आते हैं एक एक चीज़ आपकी चॉइस की बन जाएगी। डाउन सीलिंग आप देख सकते हैं दोस्तों, जैसे कि मैंने ग्राउंड फ्लोर पे आपको दिखाया था ड्राइंग और बेडरूम के अंदर जो डाउन सीलिंग है, इसके अंदर जो वुडन का काम है ये प्रॉपर तरीके से विद पॉलिश से आपको मिलने वाला है विद एलईडी लाइट्स। और जो एलईडी पैनल है, क्या बात है, शानदार कलर कॉम्बिनेशन के साथ। और जो वार्डरोब है ना दोस्तों, वो भी हैवी और अच्छी खासी आपको वार्डरोब मिलने वाली है, जिसमें अपर कैबिन आप देख सकते हैं। मैं अपर कैबिन दिखा देता हूँ दोस्तों आपको। ये देखिए शानदार अपर कैबिन और नीचे रहने वाला है सूरक। और इस बेडरूम में प्रॉपर तरीके से नेचुरल लाइट आती रहे उसका भी ध्यान रखा है। हैवी यहाँ पे टफन ग्लास रहने वाले हैं विद ये जाली वाली डो-, डोर जो रहने वाली खिड़की, ताकि जो वेंटिलेशन है वो भी मिलता रहे। और एक आपको यहाँ पे शानदार गेट भी मिल जाएगा जो कि आपकी विंडो की तरफ यानी कि जो बालकनी है वहाँ पे ओपन हो जाए। क्या बात है।
मज़ा आ गया यार आज तो ना, जो विला है ना बहुत ही कम बिल्डर ऐसा विला बनाते हैं। और जो टेरेस पे गार्डन की बात कर रहा था, आइए दोस्तों ये देखिए, शाम के टाइम तो दोस्तों इसमें नज़ारा ही कुछ अलग तरीके से आने वाला है, जिसमें लाइट प्रॉपर तरीके फ्लावर, वाह बहुत ही शानदार दोस्तों हमारा ये विला रहने वाला है। तो दोस्तों आपने विला देखा 107 स्क्वायर यार्ड का, यानी 107 गज का हमारा ये शानदार विला रहने वाला है। डायमेंशन मैंने आपको बताई थी दोस्तों, साढ़े बाईस बाई फोर्टी थ्री यानी तरतालीस की ये इसकी डायमेंशन रहने वाली है। लोकेशन sector 123 सन एनक्लेव के पास। अगर मैं बात करूँ दोस्तों मेन हाईवे की, यहाँ से सिर्फ जो न्यू चंडीगढ़ हाई रोड है ना दोस्तों, जिसको हम एयरपोर्ट रोड भी बोलते हैं, मात्र यहाँ से 250 से 300 मीटर की दूरी पे है। मार्केट बिल्कुल पास में, जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं, सेम एज इट इज़ दोस्तों आपको यहाँ पे मार्केट देखने को मिल जाएगी। हॉस्पिटल बिल्कुल पास में, स्कूल पास में है, कॉलेजेस बिल्कुल पास में है। सिर्फ और सिर्फ दूरी किस बात की है, आपका आपके घर से यहाँ तक आने की। अब बात करते हैं मुद्दे की, प्राइस की। प्राइस रहने वाला है दोस्तों 91 90 लैक्स ओनली, इक्यानवे लाख नब्बे हज़ार रुपये दोस्तों इसका प्राइस रहने वाला है। नेगोशिएशन हो जाएगी दोस्तों। लेकिन अगर मैं बात करूं दोस्तों, आप सब सोच रहे होंगे कि अनिल जी बार बार ऑफर की बात कर रहे थे, ऑफर क्या रहेगा? ऑफर की मैं बात करूं दोस्तों, आपको प्रॉपर तरीके से मॉडल किचन मिलने वाले है, जिसके अंदर आरओ, चिमनी, गीजर और फैन आपको ये चीज़ें मिलने वाली है। ये सिर्फ रहेगा आपका जो अभी नवरात्रा चल रहा है ना दोस्तों, इसका ही ऑफर रहेगा। तो थोड़ी सी भी देरी ना कीजिए दोस्तों, मिलेंगे एक ऐसी बेहतरीन वीडियो के साथ, property के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।